हेलो एवरीवन, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं Rinne test के बारे में। Rinne test आपने कभी ना कभी सुना होगा, क्योंकि इसका यूज सुनने के लिए किया जाता है कि सर अगर किसी व्यक्ति को ढंग से सुनाई नहीं देता तो ऐसे व्यक्ति के लिए फिर हम कुछ टेस्ट करते हैं, जिसमें से एक है Rinne test. ऐसे कई टेस्ट है, Rinne test, Weber test, ABC test, Schwabach test, ऐसे कई टेस्ट करते हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि हमें कितना अच्छे से सुनाई दे रहा है या फिर नहीं दे रहा। कई बार व्यक्ति शिकायत करते हैं कि सर मुझे राइट ईयर से सुनाई नहीं दे रहा, मुझे लेफ्ट ईयर से सुनाई नहीं दे रहा। तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर कई बार टेस्ट करता है Rinne test. ये Rinne test क्या होता है, आज के सेशन में हम यही बात करने वाले हैं। पहले एक बेसिक सी बात समझिए कि Rinne test होता क्या है, जरा ध्यान से देखिएगा। जब हम Rinne test की बात करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम एक इंस्ट्रूमेंट यूज में लेते हैं। उस इंस्ट्रूमेंट का नाम होता है बच्चे ट्यूनिंग फॉर्क। ट्यूनिंग फॉर्क कई अलग अलग तरीके के ट्यूनिंग फोर्क आपने देखे होंगे, सुने होंगे, जिसमें से एक मोस्ट कॉमन ट्यूनिंग फोर्क होता है बच्चे 512 हर्ट्ज का, जो ज़्यादातर डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं। मेरे हाथ में भी वही है, आप आराम से अच्छे से देख सकते हैं कि इस तरीके का एक ट्यूनिंग फोर्क होता है। इस ट्यूनिंग फोर्क के स्टेम पे ये होता है स्टेम पार्ट, इसी के ऊपर नंबर लिखा होता है, उसी नंबर में हमें सेलेक्ट करना है 512 हर्ट्ज, 512 हर्ट्ज। 512 हर्ट्ज का tuning fork most commonly use किया जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो सर यहीं पे मैं लिख देता हूँ ट्यूनिंग फोर्क कितने हर्ट्ज का लेंगे अपन, 512 हर्ट्ज का। बिल्कुल सर। अब मेन मुद्दा ये है कि इस Rinne test को फिर चेक कैसे करें, ये Rinne test होता क्या है, ट्यूनिंग फोर्क से हम कैसे इसे पता कर सकते हैं। इसे जानने के लिए सबसे पहले आपको इन दो शब्दों के बारे में पहले से पता हो कि सर जब हम बात करते हैं बोन कंडक्शन की, या एक शब्द आता है बेटा एयर कंडक्शन, जब भी Rinne test पढ़ोगे तो इन दो शब्दों का मतलब पहले से पता आपको होना चाहिए। शब्द क्या है बच्चे, एक होता है एयर कंडक्शन, एयर कंडक्शन, एक शब्द होता है बच्चे bone conduction, bone conduction. Air conduction और बोन कंडक्शन क्या होता है, ध्यान से सुनो। एयर कंडक्शन से मतलब है कि जो साउंड आपके कान तक पहुंच रहा है या आप मुझे सुन पा रहे हैं, जो साउंड आपके कान तक पहुंच रहा है वो बेसिक तौर पे हवा के साथ जा रहा है। हवा के साथ जाते हुए कान के अंदर से मिडल ईयर तक टिम्पेनिक मेम्ब्रेन को स्ट्राइक करते हुए अल्टीमेटली इनर ईयर तक पहुंचा और इनर ईयर के पास आपके एक स्ट्रक्चर होती है कॉक्लिया, जहां से हमें अल्टीमेटली सुनाई देता है। कॉक्लिया में ऑर्गन ऑफ कोर्टाई होते हैं जो actual sense of hearing organ माना जाता है, वहां तक ये साउंड पहुंचता है और बेहतर सुनाई देता है। हम सब व्यक्ति में नॉर्मल तरीका यही है कि सामने वाला कोई इंसान बोलता है, कान के थ्रू ये साउंड आउटर ईयर से मिडल ईयर, मिडल ईयर से इनर ईयर तक पहुंचता है और इनर ईयर में कोक्लिया के पास जाकर के आप सब बच्चों को या हम सबको बेहतर तरीके से सुनाई देता है। इस नॉर्मल प्रोसेस को कहते हैं बेटा एयर कंडक्शन। ठीक बात। एक होता है बोन कंडक्शन, कि अगर कान में कोई समस्या है, कानों से सुनाई नहीं दे रहा, एयर कंडक्शन काम नहीं कर रहा, तो हमें बोन से यहां से कुछ ऐसे वाइब्रेशन दिए जाते हैं, ऐसे वाइब्रेशन सुनाए जाएं जिसकी वजह से हमें बोन से डायरेक्ट ही हमें अच्छे से सुनाई देने लगे। तो इस तरीके के मेथड को कहते हैं बोन कंडक्शन। हर एक नॉर्मल व्यक्ति का एयर कंडक्शन बेहतर होना चाहिए, क्योंकि हम नॉर्मली कान के अंदर से आउटर, मिडल और इनर ईयर से सुनते हैं, राइट। बोन कंडक्शन से अच्छे से सुनाई नहीं देना चाहिए, ये एक नॉर्मल सा प्रोसेस है। तो एक इंपॉर्टेंट बात जो हमारे दिमाग में निकल के आई है कि सर हर व्यक्ति का एयर कंडक्शन ज्यादा होना चाहिए बजाय किसके, बोन कंडक्शन के। हर व्यक्ति का एयर कंडक्शन ज्यादा होना चाहिए, यानी हर व्यक्ति को नॉर्मल कान के थ्रू ही सुनना चाहिए। बोन कंडक्शन से सुनाई ना दे कोई बात नहीं, एयर कंडक्शन ज्यादा होगा, बोन कंडक्शन कम होगा। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग हमेशा लिखते हैं या ईएनटी के डॉक्टर्स लिखते हैं बेटा Rinne test पॉजिटिव। जब भी किसी व्यक्ति का Rinne test पॉजिटिव लिखता है डॉक्टर, तो बेहतर तरीके से आपके चेहरे पे एक सुंदर सी स्माइल आ जानी चाहिए, व्यक्ति बहुत खुश होना चाहिए कि मजा आ गया सर, Rinne test पॉजिटिव आ गया। वैसे तो ज़्यादातर जितने भी टेस्ट आप पढ़ते हैं, जैसे मान लो किसी को टाइफाइड हो गया, विडाल टेस्ट पॉजिटिव आ गया, तो क्या ऐसी स्माइल दोगे? नहीं देंगे। कोई भी ज़्यादातर टेस्ट हम पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में वैसे ही बड़ी दिमाग में एकदम से टेंशन आ जाती है और व्यक्ति ऐसे स्ट्रेस में आ जाता है, परेशान हो जाता है। अगर किसी व्यक्ति को आप कह दो कि तेरा एचआईवी पॉजिटिव आ गया, तो वो क्या खुश होगा? नहीं सर, वो ऐसे ही परेशान हो जाएगा, मुझे एचआईवी हो गया। एक कुमारी कन्या है जिसकी शादी नहीं हुई है, अगर उसको ये कह दिया जाए कि तुम्हारा प्रेगनेंसी रिपोर्ट पॉजिटिव आ गया तो परेशान। तो ज़्यादातर ये पॉजिटिव रिपोर्ट जो आते हैं वो परेशान करने वाले होते हैं, पर ईएनटी के केस में Rinne test जब पॉजिटिव आता है तो हमें खुशी महसूस होती है। क्यों? क्योंकि हमारा एयर कंडक्शन ज़्यादा होता है और बोन कंडक्शन कम होता है। यानी डॉक्टर साफ शब्दों में कहता है कि भैया तुम्हारा एयर कंडक्शन तो एकदम सही है, बोन कंडक्शन थोड़ा कम है, तो इसका मतलब है कि तुम एकदम ठीक हो, ऐसी कोई समस्या नहीं है। एग्री है बात पे? तो एयर कंडक्शन ज़्यादा होना चाहिए हर नॉर्मल व्यक्ति का, बोन कंडक्शन कम होना चाहिए। बट अगर किसी व्यक्ति में ऐसे हो जाए कि बोन कंडक्शन, व्यक्ति को यह कहे कि भैया कान से सुनाई दे रहा है, बोले नहीं दे रहा, बोले बोन से वाइब्रेशन अच्छे से सुनाई दे रहा है, बोले हाँ वाइब्रेशन तो बड़े मजेदार तरीके से सुनाई दे रहा है। इसका मतलब है कि उस व्यक्ति को बोन से पीछे जो हड्डी होती है, यहां कान के पीछे वाले हड्डे से उसके वाइब्रेशन बेहतर सुनाई दे रहे हैं। इसका मतलब बोन कंडक्शन ज्यादा, एयर कंडक्शन कम। अगर ऐसी कोई स्थिति बन जाए और डॉक्टर आपकी प्रोफाइल पे, आपके प्रिस्क्रिप्शन पे ये लिख दे कि बोन कंडक्शन ज्यादा, एयर कंडक्शन कम, यानी एयर कंडक्शन कम, जो नॉर्मल सुनना होता है एयर कंडक्शन के जरिए वो तो कम हो रहा है। ऐसी स्थिति में डॉक्टर लिखता है बच्चे Rinne test नेगेटिव। अब व्यक्ति जो है परेशान हो जाएगा, उदास हो जाएगा। याद रहेगा Rinne test पॉजिटिव आता है, अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि एयर कंडक्शन ज्यादा, बोन कंडक्शन कम, यानी उस व्यक्ति को नॉर्मल बेहतर तरीके से सुनाई देता है। अगर किसी व्यक्ति में अगर किसी व्यक्ति में ऐसा हो जाए कि बोन कंडक्शन ज्यादा और एयर कंडक्शन कम, तो Rinne test ऐसी कंडीशन में क्या आता है बच्चे? नेगेटिव। याद रहेगा। अब Rinne test को हम करते कैसे हैं, इस टेस्ट को यूज कैसे करते हैं, प्रैक्टिकली करके बताते हैं। इसी वीडियो लेक्चर में बने रहिएगा ताकि Rinne test एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए। ध्यान देंगे। अब मैं आपको सिखाने जा रहा हूं कि Rinne test को करते कैसे हैं। सबसे पहले डॉक्टर लेता है अपने हाथ में ट्यूनिंग फॉर्क। कितने हर्ट्ज का? ज्यादातर हम यूज लेते हैं 512 हर्ट्ज का। Most commonly tuning fork use किया जाता है 512 हर्ट्ज का। उसे डॉक्टर ऐसे पकड़ेगा या कोई हेल्थ केयर प्रोवाइडर वो ऐसे पकड़ेगा, ऐसे पकड़ेगा मतलब स्टेम से पकड़ेगा और पकड़ करके इस ट्यूनिंग फोर्क को एल्बो पे स्ट्राइक करेगा, एल्बो पे स्ट्राइक करेगा और यहां कान के पास लाएगा। किसके? पेशेंट के। और पेशेंट से पूछेगा, हाँ भाई तुम्हें इस कान से सुनाई दे रहा है? तो पेशेंट कहेगा कि हाँ जी मुझे ये साउंड बहुत अच्छे से सुनाई दे रहा है। फिर वही दोबारा प्रोसेस होगा, ट्यूनिंग फोर्क स्ट्राइक करेंगे एल्बो पे और फिर कान के पीछे बोन के पास ऐसे वाइब्रेशंस लगा देंगे, ये स्टेम यहां लगा देंगे। अब पूछा जाएगा पेशेंट से सुनाई दे रहा है, तो पेशेंट कहेगा नहीं मुझे इतना मजा नहीं आ रहा, बोन से मजा नहीं आ रहा।
यानी जब हम ट्यूनिंग फोक एल्बो पे स्ट्राइक करते हैं तो वाइब्रेशन जैसे ही कान के पास लेके आए, कान से उस पेशेंट को सुनाई दे रहा है, मस्त सुनाई दे रहा है, इसका मतलब उसके एयर कंडक्शन एकदम सही है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो डॉक्टर ऐसी कंडीशन में लिख देगा कि सर, ऐसी कंडीशन में लिख देगा कि एयर कंडक्शन तो उस व्यक्ति का क्या होगा, ज्यादा, और बोन कंडक्शन क्या होगा, कम। तो अब बताइए मुझे, जब एयर एयर कंडक्शन ज्यादा, बोन कंडक्शन कम, तो Rinne test हम क्या लिखेंगे? अरे सर ऐसी कंडीशन में Rinne test लिखते हैं बच्चे पॉजिटिव। खुश होना चाहिए कि नाराज होना चाहिए? यही वो टेस्ट है जब पॉजिटिव आता है तो खुशी मिलती है, यानी उस व्यक्ति का कान एकदम सही है, ईयर उसका एकदम सही है। बट अब मैं आपके सामने क्वेश्चन रख रहा हूं, एक क्लाइंट आया, एक पेशेंट आया आपके सामने, और पेशेंट आपके सामने शिकायत कर रहा है कि सर मेरे लेफ्ट ईयर में प्रॉब्लम है, मेरे लेफ्ट कान में प्रॉब्लम है, मुझे लेफ्ट कान से ऊंचा सुनाई देता है या ढंग से सुनाई नहीं देता। ऊंचा सुनाई देने का मतलब है सामने वाला जब बहुत जोर से बोलता है तो मुझे अच्छा सुनाई देता है, या फिर नॉर्मल वे में जब कोई बात कर रहा है तो मुझे बिल्कुल सुनाई नहीं देता। तो दोनों शब्द एक ही हैं। ऊंचा सुनाई देने का मतलब जोर से बोलोगे तो सुनाई देगा, अदरवाइज नहीं देगा। तो सर इस क्लाइंट में क्या समस्या है कि सर लेफ्ट ईयर के अंदर प्रॉब्लम है, लेफ्ट ईयर से हियरिंग उसे अच्छे से नहीं हो रही है। चलो मान लीजिए वो पेशेंट मैं ही हूं और कोई डॉक्टर हेल्थ केयर प्रोवाइडर अपना ट्यूनिंग फोक लेके बैठा हुआ है और ट्यूनिंग फोक को वैसे वो एल्बो पे स्ट्राइक करेगा, ये मेरा लेफ्ट ईयर है, कान के पास लेके गए, सुनाई दे रहा है, तो मैं जो इसे पेशेंट हूं मैंने शिकायत करी है कि लेफ्ट ईयर से मुझे सुनाई नहीं दे रहा है, तो मुझे इसका ये जो साउंड स्ट्राइक करने के बाद कान से सुनाई नहीं दे रहा, मैं कहूंगा नहीं डॉक्टर साहब मुझे सुनाई ढंग से नहीं दे रहा, बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, पता नहीं क्या हो रहा है। फिर डॉक्टर दोबारा स्ट्राइक करेगा और कान के पीछे, कान के पीछे इसको लेकर के जाएगा, इस स्टेम को लेके जाएगा। अब बोलो वाइब्रेशन सुनाई दे रहे हैं ढंग से? बोले हाँ ये वाइब्रेशन मुझे अच्छे सुनाई दे रहे हैं। यानी उस व्यक्ति को, उस पेशेंट को बोन से तो मस्त सुनाई दे रहा है और एयर कंडक्शन से उसको ढंग से सुनाई नहीं दे रहा। तो डॉक्टर तुरंत समझ जाएगा कि हाँ कान में कोई ना कोई तो समस्या रही होगी, कोई ना कोई तो दिक्कत हो रही होगी, उसके कंडक्शन में प्रॉब्लम हो रही है। तो हम कह देंगे सर ऐसे व्यक्ति का बोन कंडक्शन तो बेहतर है पर एयर कंडक्शन कम है, बोन कंडक्शन ज्यादा एयर कंडक्शन कम। डॉक्टर तुरंत लिख देगा Rinne test क्या आया है उस व्यक्ति का, नेगेटिव।
नेगेटिव। बस इसी बात को थोड़ा सा ध्यान में रखना है बच्चे कि Rinne test पॉजिटिव और नेगेटिव, और इस बात से हम क्या समझे, जैसे ही ये टेस्ट नेगेटिव आता है उस व्यक्ति के लिए कह दिया जाएगा कि भैया तेरे लेफ्ट कान में वास्तव में कोई समस्या है, या तो ईयर वैक्स ज्यादा हो गया है, या टिम्पेनिक मेम्ब्रेन में कोई प्रॉब्लम है, या मिडल ईयर के अंदर जो तेरे छोटी छोटी हड्डियां हैं, ओसिकल्स हैं, आपने नाम सुना होगा मेलियस इंकस स्टेपिस, उनमें कोई समस्या है। यानी कान के जब हम तीन हिस्से पढ़ते हैं, outer ear, middle ear, inner ear, अगर किसी व्यक्ति के आउटर और मिडल में कोई समस्या है तो हंड्रेड परसेंट है कि उसके कंडक्शन के पाथवे में दिक्कत आ रही है, उसके एयर कंडक्शन में प्रॉब्लम आ रही है। याद रहेगा बच्चे, इसी तरीके के लॉस को हम लोग कहते हैं कंडक्टिंग हियरिंग लॉस। क्या बोलते हैं बच्चे, याद रखेंगे, अगर आउटर और मिडल ईयर में कोई समस्या है, आउटर ईयर और मिडल ईयर में कोई समस्या है, क्या क्या समस्या हो सकती है? ईयर वैक्स ज्यादा हो सकता है, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन ढंग से वाइब्रेट ना करे, परफोरेट कर जाए, या फिर मिडल ईयर के ऑसिकल्स ढंग से काम नहीं करते हैं, तो आउटर और मिडल ईयर में जब ये समस्या हो जाएगी तो इस तरीके के लॉस को कहते हैं बेटा कंडक्टिंग हियरिंग लॉस। और अगर इनर ईयर के अंदर कोक्लिया में समस्या है, अगर आपके नर्व में समस्या है, कान के इनर ईयर में एक नर्व होती है, आपने नाम सुना होगा वेस्टिबुलो कॉक्लियर नर्व, तो अगर उस नर्व में कोई समस्या है तो हमेशा ध्यान रखेंगे, यानी जो प्रॉब्लम है वो इनर ईयर की है। इनर ईयर में एंडोलिम्फ में प्रॉब्लम हो सकती है, पेरीलिम्फ में प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर उसकी किसी नर्व में प्रॉब्लम हो जाए, वेस्टिबुलोकॉक्लियर नर्व में प्रॉब्लम हो जाए, तो इस तरीके के लॉस को कहते हैं सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। तो ये ध्यान रखेंगे, दो तरीके का लॉस होता है, कंडक्टिंग हियरिंग लॉस और sensory neural hearing loss. Rinne test के अंदर हमने कंडक्टिंग हियरिंग लॉस का पता लगा लिया कि सर अगर किसी व्यक्ति को बोन कंडक्शन से सुनाई दे वाइब्रेशंस और एयर कंडक्शन से सुनाई ना दे, तो ऐसी स्थिति में उसको हो जाता है बेटा कंडक्टिंग हियरिंग लॉस। ध्यान रखेंगे। तो Rinne test के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम देखते हैं कंडक्टिंग हियरिंग लॉस का पता लगाने के लिए। ये था आज के सेशन के अंदर हमने डिस्कशन किया एक छोटा सा पार्ट जिसको कहते हैं Rinne test. Rinne test को हम कैसे यूज करते हैं, एक बेहतर इंस्ट्रूमेंट के साथ हमने ये डिस्कशन किया है, तो ध्यान रखेंगे this is the tuning fork और इसके स्टेम पे लिखा होता है बेटा 512 हर्ट्ज। ऐसे कई अलग अलग तरीके के ट्यूनिंग फोर्क और भी आते हैं, बट सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमनली हम यूज़ करते हैं 512 हर्ट्ज का। आज के सेशन में इतना ही। नेक्स्ट टर्न पे एक और टेस्ट पढ़ेंगे जिसका नाम होगा बच्चे Weber test. Thank you, thank you to all.